नमस्कार दोस्तों, मैं PUSHPENDRA DHAKAD स्वागत करता हूँ Fly high academy. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अव्यय प्रकरण। अव्यय जो होते हैं बेसिकली आपने कई बार इनको पढ़ा होगा, संस्कृत में इनका बहुत ही ज़्यादा उपयोग किया जाता है और एग्जाम में भी ये आते हैं और बिना इनके आप ट्रांसलेशन कर सकते हो ना ही उसका मीनिंग समझ सकते हो। तो अपकरण, अव्यय के प्रकरण क्या होते हैं हम समझते हैं। इसका एक डेफिनेशन लिखा हुआ है, क्या लिखा है, स्वरादि निपातमयम, मतलब कि ये कि स्वर या निपात शब्द जो होते हैं वही अवयव कहलाते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ ये समझें। इसका मतलब ये है कि अवयव जो होते हैं उनका तीनों लिंग, विभक्ति और वचन, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसे हैं तो वैसे ही रहेंगे। आपने देखा होगा कि जैसे अगर लकार हो, धातु हो, विभक्ति हो, कुछ भी हो, चाहे आप लकार की बात करें, ठीक है, चाहे आप किसकी बात कर लें, चाहे आप विभक्ति की बात करें, जो भी चीज़ें होती हैं ये आपके डिपेंड करती हैं, और एक वचन, ये तीनों चीज़ों के अनुसार ही आपके शब्द बदलते रहते हैं। आप पिता का विभक्ति देख लीजिए, अकारांत, इकारांत, उकारांत देख लीजिए, जो शब्द रूप है बेसिकली आपके, तो ये सब आपके क्या होते हैं इसके अकॉर्डिंग ही चलते हैं। लेकिन जो अवयव हैं ये बिल्कुल सेम टू सेम रहेंगे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि कौन सा लकार है, कौन सा शब्द रूप है, क्या विभक्ति है, क्या वचन है, जो जैसा है तैसा ही है। तो इसकी परिभाषा क्या भैया, परिभाषा किसी भी भाषा के वे शब्द अवयव कहलाते हैं जिनके रूप में लिंग, वचन, ठीक है, पुरुष, कारक, काल इत्यादि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है। अब इनके ऊपर कोई विकार उत्पन्न नहीं हो रहा तो बेसिकली अविकारी हुए, मतलब जिनमें विकार नहीं है वो अविकारी हुए। तो बेसिकली ऐसे शब्द हर स्थिति में अपने मूल रूप में बने रहते हैं, इनको ही अवयव कहा जाता है। अब बेसिक ये तो एक डेफिनेशन हो गई, एक परिभाषा हो गई। अब यहाँ पर मैं आपको समझाऊं कि अवयव का क्या मतलब। अवयव अपने एक स्वतंत्र रूप होते हैं और इनका उपयोग किया जाता है। जैसे हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं एंड, बट, इस तरीके से भी हम इनका यूज़ कर सकते हैं। वो तो हम इनके आगे जो चीज़ें पढ़ेंगे उससे हम समझते हैं। तो गाइस अब हम देखते हैं आगे, अब avyay ke bhed। अव्यय के भेद से ही आपको समझ में आ जाएगा कि अवयव बेसिकली होते क्या हैं। संस्कृत भाषा में चूंकि अवयव जो हैं अविकारी होते हैं तो इसके मुख्यतः ही चार प्रकार होते हैं। चार प्रकार हैं भैया इसके, तो ये ध्यान रखना। पहला है क्रिया विशेषण, जिसको इंग्लिश में एडवर्ब कहते हैं। समुच्चय बोधक अवयव मतलब जिसको हम कंजक्शंस कहते हैं, और संबोधन, संबोधक अवयव मतलब कि प्रपोजिशन, और आपका विस्मय बोधक अवयव मतलब इंटरजेक्शन। ये सब आपने इंग्लिश में पढ़े होंगे और बहुत ही आसानी से सीखे होंगे। जैसे कि आपके एडवर्ब हैं, चाहे वो आपके कंजक्शन हो, प्रपोजिशन हो, इंटरजेक्शन हो। अब इन चारों को अलग-अलग तरीके से समझते हैं और जानते हैं कि इनका कैसे क्या उपयोग होता है और क्या होता है। देखो वैसे तो अवयव बहुत सारे हैं, लेकिन जो हमारे काम के हैं, जो हमें आना चाहिए, वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं क्रिया विशेषण पर। क्रिया विशेषण मतलब सबसे पहले एडवर्ब की बात हो रही है। जो शब्द क्रिया के काल मतलब कि टेंस, स्थान मतलब कि प्लेस, रीति मतलब way of way to work, और परिणाम मतलब क्वांटिटी को बताए, जिनके योग से प्रश्न किए जाएं या क्रिया, मतलब इसमें आपके इंटेरोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक भी आएंगे।
आपके इंटेरोगेटिव मतलब आपके क्या आएंगे यहाँ पर प्रश्नवाचक क्वेश्चन भी बनते हैं इसमें। प्रश्नवाचक मतलब कि क्वेश्चन हो रहा हो, तो ये क्रिया विशेषण होगा। तो इसमें बेसिकली आप देख पा रहे होंगे कि कितने तरीके का एक काल मतलब टेंस के रिगार्डिंग है, स्थान के रिगार्डिंग, मतलब काल मतलब टेंस मतलब टाइम, बेसिकली टेंस की जगह आप इसको टाइम समझेंगे ज़्यादा सही रहेगा। और स्थान मतलब प्लेस, स्थानवाचक जानते हैं, रीति मतलब वे टू वर्क, और परिणाम मतलब क्वांटिटी, और आपका साथ में प्रश्न। ये आपके ये एडवर्ब के टाइप है। ये पहले बात तो ये है कि ये क्रिया विशेषण आपका अवयव का टाइप और क्रिया विशेषण के भी टाइप होते हैं। चलिए हम एक एक करके समझते हैं। क्रिया विशेषण अवयव के प्रकार या भेद। तो देखो क्रिया विशेषण सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ कालवाचक, मतलब जो समय या टाइम की बात बता उसकी बात हो रही है। यदा मतलब जब, तदा मतलब तब। ये आपने संस्कृत का बहुत ही प्रचलित श्लोक भी है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारती। तो बस यदा यदा मतलब जब जब, तदा तो ये तब, कदा मतलब कब, सर्वदा मतलब हमेशा या सदा, अधुना मतलब आजकल। अब चाहे आपको जब भी संस्कृत में जब शब्द आ जाए तो आपको यदा लिखना है, जब भी तब शब्द आ जाए तब आपको तदा लिखना है, जब भी कब शब्द आ जाए आपको कदा लिखना है, जब भी आपको हमेशा शब्द आ जाए आपको सदा लिखना है, जब भी अब या आजकल आ जाए तो आपको अधुना लिखना है। सो बेसिकली ये चेंज नहीं होंगे कभी भी। आप संस्कृत जब भी ट्रांसलेशन कर रहे होंगे तो ऐसे जैसे इस समय की बात करें तो यहाँ पर इदानीम लिखेंगे, संप्रति मतलब अब, संप्रात मतलब इन दिनों, अध मतलब आज। बेसिकली हमें ये तो पता होना चाहिए कि आज मतलब अध होता है, हया मतलब बीता हुआ कल, स्वयं मतलब आने वाला कल, मतलब कल परसों हम बोलते हैं ना, तो इस तरीके से। ऐसा मतलब इस साल, परुत मतलब परसा मतलब कि लास्ट ईयर है, साय मतलब संध्या के समय। बेसिकली आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सभी में समय की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? समय की बात हो रही है। तो गाइस ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन आपको मैं जो आपको जो मैं दिखा रहा हूँ आप ये समझ सकते हैं। सुबह मतलब प्रातः, जल्दी या शीघ्रम, दिवा मतलब दिन में, नक्तम मतलब रात में, परसों मतलब परसों, बहुधा मतलब अक्सर, संभवतः मतलब शायद, चिरम मतलब चिरात देर से। तो गाइज ये बेसिकली और भी हैं, एकदा मतलब एक बार, कदाचित मतलब कभी, ये समय के रिगार्डिंग है। तो आपके ये अवयव और भी हो सकते हैं, लेकिन हमें जो जनरली हम यूज़ करते हैं और जनरली हम जानते हैं वो यही है, कदाचित मतलब कभी। ये कदाचित शब्द का भी कई बार उपयोग किया जाता है, कदाचित मतलब कि कभी। तो ये था आपका काल के हिसाब से। अब दूसरे आते हैं स्थानवाचक। स्थानवाचक आप समझ ही गए होंगे, स्थान मतलब जहाँ स्थान की बात हो रही हो, प्लेस की बात हो रही हो। यत्र मतलब यहाँ, तत्र मतलब वहाँ, यहाँ मतलब आपका यत्र, तत्र मतलब वहाँ, कुत्र मतलब कहाँ, अत्र मतलब यहाँ, सर्वत्र मतलब सब जगह, अंत मतलब भीतर, भीतर, ठीक है ना। तो समझ में आ रही बात आपको। यहाँ पर आप स्थान के रिगार्डिंग वही मतलब बाहर, अंतरा मतलब होता है मध्य, उच्च मतलब जोर से, नीचे मतलब नीचे, समय निक्षा, पार्श्व मतलब नज़दीक, अन्यत्र मतलब दूसरी जगह, अरात मतलब पास या दूर। तो बेसिकली आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि ये स्थान के रिगार्डिंग ये बात आ रही है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
ततः मतलब वहाँ से, इतस्त मतलब इधर उधर, अभित मतलब सामने, अग्रे मतलब आगे, और परित मतलब चारों ओर, परित मतलब चारों ओर। तो जब भी संस्कृत में शब्द आते हैं तो हमें सीधा ये लिखना होता है और कुछ भी नहीं करना, तो बहुत सिंपल सरल और साधारण सी बात है। अब आते हैं रीतिवाचक मतलब वे ऑफ वर्क, हमारा वे टू वर्क किस तरीके से, शनै मतलब धीरे धीरे, जैसे आपने बहुत संस्कृत में एक गाना भी सुना होगा, बहुत फेमस हो गया है ये जो हनी सिंह का था, धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी बना, तो शनै शनै मम जीवने आगच्छा, तो शनै शनै मतलब धीरे धीरे, पुनः फिर यथा मतलब जैसे, तथा मतलब वैसे, यथा नाम तथा गुण, जैसा नाम वैसा गुण, है ना। अ, सहसा अस्मात् अचानक, सहसा जनरली लोग यूज़ करते हैं अचानक के लिए। सम्यक मतलब धीरे से, और असकृत मतलब बार बार, और कश्चित या कश्चन मतलब किसी प्रकार, अजत्रम मतलब लगातार, इत्य मतलब इस प्रकार, एवं मतलब इस प्रकार, ठीक है ना। सो बेसिकली अब हम आते हैं आपका परिणामवाचक, मतलब कि यहाँ पर परिणाम की बात हो रही हो, मतलब कि क्वांटिटी की बात। किश्चित मतलब थोड़ा सा, यावत मतलब जितना, तावत मतलब उतना, यावत तावत बहुत सुना हो, जितना उतना, न्यूनतम मतलब थोड़ा, प्रकाकम मतलब अधिक, सामी मतलब आधा आधी, आधा आधी, ठीक है ना। नाना मतलब अनेक, कहते हैं नाना प्रकार की चीज़ें बनी है, नाना प्रकार की चीज़ों का मतलब था अनेक प्रकार की चीज़ें बनी है। और आपका ईशत मतलब थोड़ा कुछ, अलम मतलब पर्याप्त, बेकार, केवलम मतलब केवल, कृतम मतलब बस या काफ़ी, की मतलब बहुत हो गया काफ़ी है तो कृतम, और भ्रशम मतलब अधिक अधिक, ज़्यादा से ज़्यादा। अब आते हैं जो हमारा लास्ट, जिसमें मैंने कहा था कि चूंकि ये प्रश्नवाचक इसमें क्वेश्चन, जैसे कदा मतलब कब, अथ के मतलब हाँ तो क्या, किमर्थम मतलब किस लिए, कुत्र मतलब कहाँ, कुतः मतलब कहाँ से, कथम मतलब क्यों, तो मतलब जितने भी आपके जो प्रश्नवाचक जो आ रहे हैं वो सब इसी में ही आ रहे हैं। सो इस प्रकार से आपका ये क्रिया विशेषण खत्म हो गया है, क्रिया विशेषण। अब आपका दूसरा टाइप जो है अभी आपका वो क्या है आपका कंजक्शन, जिसको कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में मतलब संस्कृत में कहेंगे समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय मतलब आप जानते हैं कंजक्शन का बेसिकली कंजक्शन क्या होते हैं, इनका मतलब होता है दो सेंटेंस, दो वाक्यों को जोड़ना आपस में। तो समुच्चय बोधक अव्यय वे शब्द होते हैं जो अव्यय शब्द पदों या वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं। तो कंजक्शन मतलब किसी, इनको सेंटेंस लिंकर भी कहा जाता है, जोड़ना, ये लिंक करते हैं। तो वो आपके अवयव, ऐसे अवयवों को हम देखो यहाँ पर हमारा क्या है, चा, चा मतलब और होता है, जैसे कहते हैं ना माता चा पिता, माता और पिता। तो उसी तरीके से है ही यथा क्योंकि, जैसे कहते हैं ना कि वो यहाँ नहीं आया क्योंकि वो वहाँ गया था, तो क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस जुड़ रहा है कि नहीं हो रहा, अथवा मतलब या, यत मतलब कि, है ना, अपि मतलब भी, आप भी आइए, अपि, अतः मतलब इसलिए, तू मतलब तो, यहाँ पर तू का मतलब तो होता है, ध्यान देने वाली बात। यति येत मतलब अगर, तदा मतलब तो, परम परंतु किंतु लेकिन, यद्यपि मतलब हालांकि, तथापि मतलब फिर भी, अपितु मतलब बल्कि, अपितु अन्यथा मतलब नहीं तो, अथवा मत किवा मतलब अथवा, और अपरच्च और भी, और ताहिरी मतलब तो। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप तो के दो मतलब। अब हम नेक्स्ट पे आते हैं, जो तीसरा टाइप होता है वो आपका यहाँ पर संबंध बोधक होता है, जिसको हम प्रपोजिशन कहते हैं। प्रपोजिशन मतलब है कि पहले ही उस चीज़ के बारे में जानकारी होना, हमें वाक्य के अंतर्गत संबंध भाव को दर्शाना इस यहाँ पर कहलाता है। जैसे यावत मतलब, यावत मतलब सॉरी इसमें जब तक लिखा था, यावत मतलब आपका जब तक होता है। यावत मतलब क्या होता है, जब तक। तावत मतलब तब तक, पर्यंत मतलब पर्याप्त तक, और अंतरा मतलब बिना, अंतरा या बिना मतलब बिना ही होता है। यथा यथा मतलब जैसे जैसे, तथा तथा मतलब वैसे वैसे, प्रत्युत मतलब उल्टे, युगपत मतलब एक साथ, और समतात मतलब चारों ओर से। तो ये आपको याद रखना है। अब आते हैं लास्ट है आपका विस्मयाधिबोधक अव्यय, इसको इंटरजेक्शन भी कहते हैं। विस्मय निराशा होती है ना, हाँ, जहाँ पर हम अपना विस्मय, निराशा, घृणा, आदर, सुख, दुख, हर्ष, विषाद, ये सब भावों को दर्शाते हैं, वो इंटरजेक्शन जैसे ओ, अरे, हाँ, हाँ, वाह, वंडरफुल, इस तरीके जो हम बोलते हैं जनरली, इसी को ही तो विस्मय बोधक बोलते हैं। तो इसमें अभी अब क्या है आपके, हा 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 है, है, ये अवसाद सूचक है, अहो वत निराशाजनक, अरे रे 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 मतलब किसी के बारे में बोलते हैं ना, अरे रे रे, जैसे इस तरीके से आपको बोलना है। और हा हंत एक ये घृणा बोधक है, साधु अतिव शोभनम, ये आपका बहुत अच्छा साधुवादक है। इसी के साथ ही आपके जो अव्यव प्रकरण थे वो कम्प्लीटली कंप्लीट हो गए हैं गाइस। तो यही आपके अवयव थे जो बेसिकली आपको आना चाहिए, और इनके ही मीनिंग अगर आपको आते हैं तो आपको संस्कृत में ट्रांसलेट करने की कोई दिक्कत आपको नहीं रहेगी। तो गाइज इसलिए अवयव जो थे हमारे, अवयव बहुत ज़रूरी हैं संस्कृत के लिए, तो अवयव आपको आना चाहिए। और बेसिकली एक बात और बता दूं मैं, अवयव कहीं ना कहीं जो उपसर्ग होते हैं, हम अवयव को उपसर्ग मतलब जो इतने भी उपसर्ग होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं अवयव की कैटेगरी में ही आते हैं, समझ गए। लेकिन अवयव उपसर्ग नहीं होते, लेकिन जो उपसर्ग होते हैं वो अवयव की कैटेगरी में आते हैं। जो हम अब, अब उपसर्ग को हम अलग से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। तो गाइज़ वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।